हेलो दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है Sleepy Classes में। और दोस्तों, हमने पिछले लेक्चर में CITIZENSHIP के बारे में किया था कि हमें CITIZENSHIP कैसे मिल सकती है, कौन से आर्टिकल्स में ये CITIZENSHIP कवर होती है। लेकिन अब ऐसा है कि CITIZENSHIP तो मिल गई, लेकिन CITIZENSHIP किसको छोड़नी हो या छूट जाए उसके क्या क्या क्लॉजेज हैं, आज उसके बारे में थोड़ा जानेंगे। तो CITIZENSHIP एक्ट 1955 में तीन प्रकार के तरीके बताए गए हैं जिससे कि आप CITIZENSHIP लूज़ कर सकते हैं, और वो कि, किस किस टाइप के हैं, रेनंसिएशन, टर्मिनेशन और डिप्रिवेशन। तो सबसे पहला प्रकार पढ़ते हैं हम, वो है कि रिनाउंसिएशन। इसका एक्चुअल मीनिंग क्या होता है कि आपको आपने छोड़ दी, मतलब कि आपने खुद रिनाउंस कर दी। जैसे मैं, जैसे कि महात्मा बुद्ध ने रिनाउंस कर दिए थे वर्ल्डली अफेयर, ठीक है जी, उसी तरह तरीके से आपने छोड़ दी CITIZENSHIP। तो पहला पॉइंट क्या कहता है कि any citizen of full age and capacity can make a declaration renouncing his CITIZENSHIP। तो फुल एज और कैपेसिटी का मतलब क्या है, 18 से ऊपर होना चाहिए, ठीक है जी, और कैपेसिटी का मतलब है कि साउंड माइंड भी होना चाहिए, नॉर्मली जो आपके क्लॉजेज रहते हैं, ठीक है जी। और ये रजिस्ट्रेशन के थ्रू होता है, ऐसे नहीं है कि मैंने आज मैं 18 से ऊपर हूँ और साउंड माइंड का और मैंने अपने जाके बोल दिया कि मैं आज से इंडियन CITIZENSHIP छोड़ रहा हूँ, ऐसे नहीं है। उसका रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस होता है। अपॉन रजिस्ट्रेशन दैट डिक्लेरेशन, एक डिक्लेरेशन देनी पड़ती है, the person ceases to be citizen of India. मतलब कि जैसे ही आपने वो रजिस्ट्रेशन करी और उसमें एक डिक्लेरेशन दी कि मैं ये CITIZENSHIP छोड़ रहा हूँ, तो आप फिर इंडिया के सिटीज़न नहीं रहते हैं, ठीक है दोस्तों। However if such declaration is made during war, मतलब कि अगर ये ऐसी डिक्लेरेशन वॉर के टाइम पे दी गई हो, जैसे कि अगर इंडिया की वॉर चली हो, सपोज़ इंडिया और पाकिस्तान की वॉर चली हो और उस टाइम पे ये डिक्लेरेशन दी है, तो रजिस्ट्रेशन जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास विदहेल्ड रहेगी, मतलब कि सेंट्रल गवर्नमेंट उसको अपने पास रख लेगी, फिर उसके बाद डिसाइड करेगी। आगे कहता है further further a person renounces his Indian CITIZENSHIP, every minor child of that person also loses Indian CITIZENSHIP. जैसे कि for example A and B एक कपल हैं, ठीक है जी, इन दोनों ने कहा कि जी हम आ, ये छोड़ रहे हैं इंडियन CITIZENSHIP, ठीक है जी, तो जो माइनर चाइल्ड है उनका 18 से नीचे का जो होगा उसकी भी CITIZENSHIP चली जाएगी। लेकिन इसके साथ ही एक क्लॉज भी है कि जब चाइल्ड 18 साल के हो जाएगा तो ही मे रिज्यूम इंडियन CITIZENSHIP, मतलब कि उसके पास ऑप्शन होगा कि उसने इंडियन CITIZENSHIP लेनी है कि नहीं, ठीक है जी। अगली चीज़ है बाय टर्मिनेशन। टर्मिनेशन का मतलब होता है ख़त्म करना, रिनाउंस का मतलब होता था कि आपने त्याग कर दिया, टर्मिनेशन का मतलब है ख़त्म कर देना, ख़त्म हो गई, ठीक है जी।
तो when an Indian citizen voluntarily, ठीक है जी, वॉलेंट्री मतलब खुद से, कॉन्शियसली मतलब अपने होशो हवास में, नोइंगली मतलब उसको सब कुछ होता है, without undue undue influence and compulsion, मतलब कि उस पर कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं है, ठीक है जी, वो किसी और कंट्री की CITIZENSHIP ले लेता है, मतलब कि उसके ऊपर कोई भी ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं है, उसने अपने होशो हवास में किसी और कंट्री की CITIZENSHIP ले ली है, तो उसकी जो CITIZENSHIP है वो टर्मिनेट हो जाएगी, ठीक है जी। ये पहला पॉइंट है। दूसरा पॉइंट है, लेकिन ये प्रोविज़न जो है ये वॉर के ड्यूरिंग जो है नहीं होगा, ठीक है जी। जैसे क्या हुआ था कि <clears throat> वॉर भी काफ़ी काफ़ी टाइप की होती है, कई बार आपकी सिविल वॉर हो जाती है, कई बार आपकी क्रिमिनल वॉर हो जाती है, मतलब कि दो देशों के बीच में होती है या अनरेस्ट टाइप हो जाता है। तो उस उस वक्त क्या है कि आपकी जो ये CITIZENSHIP है वो ये वाला क्लॉज अप्लाई नहीं होगा, क्योंकि कुछ समय पहले क्या हुआ था कि पंजाब में ड्यूरिंग लेट एटीज़ में, ठीक है, टेररिज्म काफ़ी ज़्यादा हो गया, तो काफ़ी लोगों ने कैनेडियन CITIZENSHIP भी ले ली थी, तो उस टाइम पे ये क्लॉज निकल के आया था, ठीक है, कि आपको बाद में इंडियन CITIZENSHIP मिल जाती है। तो इसमें वॉर का क्लॉज जो है बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है जी। अब आता है डेप्रिवेशन, मतलब कि आपको रोकथाम कर दिया, आपको डिप्राइव कर दिया किसी पर्टिकुलर चीज़ से। <clears throat> अब डेप्रिवेशन में क्या है, it is a compulsory termination of Indian citizenship by central government, मतलब कि आपको डिप्राइव कर दिया कि नहीं, आपको नहीं मिलेगी, और ये कंपलसरी टर्मिनेशन हो जाती है, और ये कौन करता है, सेंट्रल गवर्नमेंट। इसके क्लॉजेज क्या क्या है? पहला क्लॉज है if citizen has obtained citizenship by fraud fraud मतलब कि आपने कोई CITIZENSHIP ली है उसमें कोई फ्रॉड किया है, धांधली की हुई है। दूसरा है citizen has shown disloyalty to constitution. अब देखिए आप कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट कोई भी कर रहे हैं, सपोज आपने सेडिशन कर दी है, ठीक है जी, या फिर आपने कुछ इस तरीके की बात कर दी है, लॉज तोड़ दिए हैं जो कि disloyalty towards constitution of India, तब ख़त्म हो जाएगी। फिर सिटीज़न ने अनलॉफुली ट्रेडेड और कम्युनिकेटेड विद एनिमी किया हुआ है, ठीक है जी, जैसे कि आ, हमारे काफ़ी बिजनेसेस होते हैं पाकिस्तान के साथ, ठीक है जी, वो बिजनेसेस लीगल और लॉफुल हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर सपोज़ आपने एनिमी के साथ हमारे कंट्री के कोई सीक्रेट शेयर कर दिए हैं या फिर कोई कोई इस तरीके का ट्रेड कर दिया जो कि लॉफुल नहीं है, तब भी the person can have the termination of his citizenship, ठीक है जी। अगला पॉइंट है कि the citizen has within five year after registration और naturalisation been imprisoned in any country for two years, ठीक है जी। जैसे कि हमने पढ़ा था कि मोड्स ऑफ सिटीजन्स कैसे हैं, तो उसमें रजिस्ट्रेशन और नेचुरलाइजेशन भी था। तो अगर सपोज़ किसी इंसान ने नेचुरलाइजेशन या रजिस्ट्रेशन के थ्रू CITIZENSHIP ली है, लेकिन वो किसी और कंट्री में दो साल के लिए उसकी इम्प्रिजनमेंट हो गई है, ठीक है जी, उसको जेल हो गई है, तब भी उसकी टर्मिनेशन हो सकती है। अगला पॉइंट है the citizen has been ordinarily resident out of India for seven years continuously, मतलब कि वो एक एक ordinarily resident out of India है सात साल के लिए कंटिन्यूसली, तब भी टर्मिनेट हो सकती है, ठीक है जी। अब आते हैं ओवरसीज CITIZENSHIP ऑफ इंडिया। हमने तो पहले किया था पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन, लेकिन अब क्या था कि सितंबर 2000 में क्या हुआ था कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर है, उन्होंने एक हाई लेवल कमेटी रखी थी, ठीक है जी। वो किस चीज़ के लिए थी? इंडियन डायस्पोरा। अब डायस्पोरा का मतलब क्या होता है? People of people of origin, ठीक है जी। तो इंडियन ओरिजिन के जो लोग थे उनके लिए एक हाई लेवल कमेटी की थी, किन की जी? एल एम सिंघवी की। तो सिंघवी सिंघवी कमेटी के बारे में भी कई बार आपसे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं एग्जाम्स में, ठीक है जी, कि सिंघवी कमेटी किस चीज़ से रिलेटेड है, ठीक है जी। तो इस कमेटी का मैंडेट क्या था? इन्होंने एक कॉम्प्रिहेंसिव स्टडी की थी कि, कि ग्लोबल इंडियन डायस्पोरा जो है वो, ठीक है जी, और उनका जो इंडिया के साथ है उसके साथ एक कंस्ट्रक्टिव रिलेशनशिप होना चाहिए। अब देखिए जो पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन है वो इंडियन डायस्पोरा में बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं। वो कैसे कि जी ग्लोबलाइज्ड वर्ल्ड है, ग्लोबलाइजेशन का ज़माना है, और ग्लोबलाइजेशन में क्या होता है कि आपके काफ़ी बिजनेसेस और काफ़ी इकोनॉमिकल एक्टिविटीज़ जो है वो जुड़ी रहती हैं। और वैसे भी अगर कोई इंडिया के ओरिजिन का है तो हमारे एक देश की फीलिंग तो आती ही है, तो उनके लिए कुछ करना चाहिए था। इसलिए एल एम सिंघवी जी की कमेटी जो थी उन्होंने इस पर काफ़ी ज़्यादा चर्चा की थी और कहा था कि इनको इंक्लूसिव करना चाहिए, ठीक है जी। तो कमेटी ने 2002 में ये सबमिट की थी अपनी रिपोर्ट, और उसमें क्या रिकमेंड किया था कि CITIZENSHIP एक्ट 1955 में अमेंडमेंट करनी चाहिए, जिसमें कि dual citizenship to person of Indian origin देनी चाहिए, ठीक है जी। इन्होंने ये कहा था कि डुअल CITIZENSHIP देनी चाहिए पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन को, ठीक है जी। तो अकॉर्डिंगली फिर 2003 में एक अमेंडमेंट आया था जिसमें कि acquisition of overseas citizenship of India, मतलब कि आपका अब ओसीआई कार्ड होल्डर आ जाते हैं, ठीक है जी। अब इनको डुअल CITIZENSHIP तो नहीं है, डुअल CITIZENSHIP नहीं कह सकते क्योंकि इंडिया की सिंगुलैरिटी है, लेकिन उनको एक कार्ड होल्डर टाइप्स दे दिया है, ठीक है जी, कि आप ओसीआई कार्ड होल्डर हैं, जिसमें कुछ कुछ आपको स्पेसिफिक छूट या फिर रियायतें भी दी जाएंगी। तो इसमें क्या कहा था कि पर्सन ऑफ इंडियन रीजन जो कि 16 स्पेसिफाइड कंट्रीज़ है other than Pakistan and Bangladesh, 16 देशों की स्पेसिफाइड कंट्रीज़ है, ठीक है जी, उनको उनको रिकग्नाइज़ किया जाएगा, ठीक है जी, for Commonwealth citizen from principal act, मतलब उनको रिकग्नाइज़ किया जाएगा। तो इसमें ये बात कही गई थी।
फिर बाद में क्या हुआ था कि CITIZENSHIP AMENDMENT ACT 2005 में ये जो स्कोप है ओसीआई का, इसको थोड़ा सा और हमने एक्सपैंड कर दिया था। अब इसमें एक्सपैंड क्या किया था कि ओसीआई जो है person of Indian origin except Pakistan and Bangladesh, मतलब कि एज लॉन्ग एज उनके पास, मतलब कि उनके जो डुअल CITIZENSHIP का जो स्टेटस है, जो ओसीआई में हम बोल रहे हैं, वो स्टेटस जो है एज लॉन्ग एज जो उनके जो लोकल लॉज परमिट करते हैं, हम उनको एडमिट कर लेंगे। ठीक है जी। अब हर कंट्री के अलग अलग लॉ होते हैं। तो उन्होंने क्या कहा था कि इट मस्ट बी नोटेड है that OCI is not an actual dualship. ठीक है जी, एक्चुअल डुअलशिप नहीं है। ठीक है जी, ये डुअलशिप को जो है वो फॉरबिड करता है, क्योंकि आर्टिकल 9 के अंतर्गत ये डुअल CITIZENSHIP को फॉरबिड करता है। लेकिन जी, लेकिन फिर 2015 में एक नई अमेंडमेंट आई थी। ठीक है जी, उसमें क्या किया था कि जो आपके मॉडिफिकेशन क्या डाली थी कि ओसीआई जो है, जो प्रिंसिपल एक्ट है, आपको पीआईओ कार्ड और ओसीआई कार्ड को इकट्ठा कर दिया था। मतलब कि अब इसको क्या कहेंगे, overseas citizen of India card holder, जिसमें कि स्पेशल आपको रियायती दी जाएंगे। ठीक है जी। <clears throat> अब आता है जी registration of OCI card holder की। ये ओसीआई कार्ड होल्डर के बारे में तो आपने पता कर लिया कि है क्या। अब इसकी रजिस्ट्रेशन क्या होती है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने रूल्स बना दिए। सेंट्रल गवर्नमेंट ने क्या कहा है कि एक एप्लीकेशन बना सकते हैं ओसीआई कार्ड होल्डर के लिए। वो कैसे है, उसमें उन्होंने क्या क्या जो प्रावधान रखे हैं, उसमें सबसे पहले है कि any person of full age और कैपेसिटी। ठीक है जी, कोई ऐसा पर्सन जो फुल एज और कैपेसिटी का है, जिसका जो कि सिटीज़न ऑफ अनदर कंट्री है, लेकिन वो जो सिटीज़न ऑफ इंडिया था at the time of commencement of constitution था, मतलब कि वो किसी और कंट्री का सिटीज़न है, लेकिन वो सिटीज़न था जब हमारा कमेंसमेंट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन हो रहा था। ठीक है जी, जैसे कि छब्बीस जनवरी, छब्बीस जनवरी 1950, ठीक है जी, जब कमेंसमेंट हो रहा था तब वो सिटीज़न था हमारे कंट्री का, लेकिन उसके बाद वो किसी और कंट्री का सिटीज़न बन गया। अगला पॉइंट कहता है who is a citizen of another country but was eligible to become citizen of India at the time of commencement of constitution. मतलब कि अभी वो किसी और कंट्री का सिटीज़न है, लेकिन जिस वक्त कमेंसमेंट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन था उस टाइम पे उसकी एलिजिबिलिटी थी कि इंडियन, इंडिया का वो सिटीज़न बन सकता है। ठीक है जी। अगला पॉइंट है कि who is a citizen of another country but belong to a territory became the part of India after 15 August 1947। मतलब कि वो किसी और कंट्री का सिटीज़न है, लेकिन जिस वक्त वो सिटीज़न था, जैसे फॉर एग्जांपल पौंडीचेरी जो है वो लेटर स्टेजेस पे बना था और वो उस टाइम पे किसी और कंट्री का सिटीज़न बन गया था, बाद में पौंडीचेरी हमने एक्वायर कर लिया। तो अब क्या है कि जिस टाइम पे पौंडीचेरी एक्वायर हो रहा था उस टाइम पे वो इसका सिटीज़न बन सकता था, तो इसके लिए वो ओसीआई कार्ड होल्डर की एलिजिबिलिटी रखता है। ठीक है जी।
अगला पॉइंट है who is a child और ग्रैंड चाइल्ड और ग्रेट ग्रैंड चाइल्ड सच और, मतलब कि देखिए अब चाइल्ड, ग्रैंड चाइल्ड और ग्रेट ग्रैंड चाइल्ड है इन पर्टिकुलर चीज़ों का, ठीक है जी, इन पर्टिकुलर पॉइंट्स का कि वो सिटीज़न था उस वक्त पे, या सिटीज़न था कंट्री का, या सिटीज़न अनदर कंट्री का, ठीक है जी। तो ये आ गए अगले पॉइंट्स। अब अगला पॉइंट क्या है कि a person who is a minor child of a person mentioned in clause A, ठीक है जी, माइनर चाइल्ड किसका है? अब ये, ये पूरे जो हमने पॉइंट्स किए हुए हैं इनमें से जो भी हैं उसका माइनर चाइल्ड है कि एक सिटीज़न था किसी कंट्री का जब कमेंसमेंट हो रही थी, या क-, फिर किसी और कंट्री का, मतलब ये जो तीन पॉइंट्स हैं इन तीन पॉइंट्स में जो भी पर्सन का जो बच्चा होगा जो माइनर है वो क्लॉज ए का माना जाएगा, ठीक है जी। तो ये भी इसकी एलिजिबिलिटी बनती है कि एक पर्सन जो कि माइनर चाइल्ड है किस वक्त क्लॉज ए में जितने भी दिए हुए हैं, और क्लॉज ए ये दिया हुआ है हमारा, ठीक है जी, any person of full age capacity और आगे सब क्लॉजेस दिए हुए हैं, ठीक है जी। सी पॉइंट कहता है person who is a minor child and whose both parents are citizen of India और one of the parent is citizen of India, ठीक है जी। मतलब कि एक ऐसा माइनर चाइल्ड जिसके दोनों पेरेंट्स जो हैं वो सिटीज़न ऑफ इंडिया हैं या उन दोनों में से एक सिटीज़न ऑफ इंडिया है, तो वो ओसीआई कार्ड होल्डर के लिए एलिजिबल है, ठीक है जी। अब आता है spouse of foreign origin of a citizen of India, spouse of foreign origin of over citizen of India, मतलब इसको बिल्कुल ही उसमें करें कि आपकी कोई, जैसे कोई वाइफ है या हस्बैंड है जो कि बाहर के देश का है, ठीक है जी, वो citizen of India OCI card holder के लिए एलिजिबल है, लेकिन जो उसका पीरियड है वो दो इयर्स का होना चाहिए, ठीक है जी, immediately after preceding the application, मतलब दो साल का टाइम पीरियड होना चाहिए, ठीक है जी। इसमें एक और पॉइंट क्या दिया है, no person who is either of whose parents और ग्रैंड पेरेंट्स और grandparents is और had been citizen of Pakistan, Bangladesh और such other country as central government may specify shall be eligible for registration of OCI card holder. मतलब कि पाकिस्तान, बांग्लादेश या कोई भी ऐसा कंट्री जिसमें कि सेंट्रल गवर्नमेंट जो भी ऐसे देशों के लिए बनाती है लिस्ट, अभी तो बांग्लादेश और पाकिस्तान है, ऐसे वाले जितने भी कंट्रीज़ हैं वो एलिजिबल नहीं होंगे, ठीक है जी। अगला पॉइंट कहता है कि central government may specify the date from which the existing person of Indian origin card holder shall be deemed to be over citizen, overseas citizen of India. मतलब कि एक तो वो एलिजिबिलिटी बना सकता है कंट्री के लिए और वो डेट भी बना सकता है, ठीक है जी, कि कौन सी डेट से अलाउड है, ठीक है जी। तीसरा पॉइंट कहता है notwithstanding anything contained in point one, the central government may if it is satisfied the special circumstances exist after recording circumstances in writing registered a person on overseas citizen of India. ठीक है जी। अब देखिए, अब central government basically central government जो है वो डिसाइडिंग अथॉरिटी है। वो जीत ऊपर जितने भी आपके पॉइंट्स दिए हुए हैं उसमें अगर कोई भी उनको लगता है कि एक स्पेशल सर्कमस्टांसेस है, कोई स्पेशल केस है, तो उसकी वो सर्कमस्टांसेस राइटिंग में लेके उसको डिस्कस करके उसको ओसीआई कार्ड होल्डर का दर्जा दिया जा सकता है। ठीक है जी। अब आते हैं conferments of rights of OCI card holders कि अब आपने ओसीआई कार्ड होल्डर्स जो हैं उनको आपने दे दिया दर्जा, अब उनके राइट्स क्या क्या हैं, तो उनके राइट्स क्या क्या हैं। ठीक है जी। अब राइट्स हैं कि उनको बेसिक राइट्स तो मिल जाएँगे, लेकिन बाकी कौन से राइट्स हैं वो नहीं मिल सकते। ठीक है जी। जो राइट्स हैं वो सेंट्रल गवर्नमेंट स्पेसिफाई कर देगी, वो तो उनको मिलेंगे मिलेंगे। ठीक है जी। वो सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक लिस्ट बना देनी है, लेकिन कौन कौन से राइट्स नहीं मिल सकते हैं, अब वो क्या क्या है। He shall not be entitled to right to equality of opportunity. ठीक है जी, ये नहीं मिलेगा। Right to equality of opportunity in matters of public employment नहीं मिलेगा। He shall not be eligible as president नहीं बन सकते वो। ठीक है जी। वो वाइस प्रेसिडेंट नहीं बन सकते, इलेक्शन नहीं करवा सकते। ठीक है जी। वो जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट नहीं बन सकते। ठीक है जी। वो जज ऑफ हाई कोर्ट नहीं बन सकते ओसीआई कार्ड होल्डर। वो रजिस्ट्रेशन एज वोट नहीं हो सकता उनका। ठीक है जी। He shall not be eligible for member of either house of the member of the parliament और काउंसिल ऑफ स्टेट। ठीक है जी, इलेक्ट नहीं हो सकते। ठीक है जी। और यही स्टेट लेजिस्लेटिव और काउंसिल में भी यह है कि वो नहीं एलिजिबल हैं इलेक्ट होने की, ऑब्वियसली वोटर नहीं है तो फिर आप बन नहीं सकते। और वो जो है पब्लिक सर्विस कमीशन या किसी भी तरीके की इस तरीके की पोस्ट जो कि यूनियन और स्टेट गवर्नमेंट में है उस पर भी अपॉइंटमेंट नहीं हो सकती। ठीक है जी। अब ये आ गया ओसीआई कार्ड होल्डर के राइट्स और जो राइट्स नहीं मिलेंगे। ठीक है जी। अब आते हैं renunciation of OCI card holders. ठीक है जी। If any overseas citizen of India card holder makes in prescribed manner, ठीक है जी, अब वो एक डिक्लेरेशन दे देता है कि जी मैं ये कार्ड होल्डर जो है मैं छोड़ रहा हूँ। ठीक है जी। और वो जो डिक्लेरेशन है सेंट्रल गवर्नमेंट ने रजिस्टर कर ली है। After such registration the person shall cease to be OCI card holder. मतलब कि आपने एक डिक्लेरेशन देनी है, एप्लीकेशन देनी है, फिर सेंट्रल गवर्नमेंट उसको डिक्लेरेशन को मान लेगी। ठीक है दोस्तों। सेकंड है a person ceases to be an overseas citizen of India card holder, the spouse of foreign origin of that person who has obtained overseas citizen of India card and every minor of uh, person registered as overseas citizen of India card holder shall thereupon cease to be an overseas uh, India of card holder. ठीक है जी। इसका मतलब क्या हुआ?
इस, इसका मतलब बेसिकली ये हुआ, अगर आपने रजिस्ट्रेशन कर ली हुई है, ठीक है जी, और आपने ये सबमिशन कर दी हुई है, तो फिर वो स्पाउस और आपके जो माइनर चिल्ड्रन हैं उनकी कार्ड होल्डर स्टेटस भी सीज़ हो जाएगा साथ ही साथ, ठीक है जी। चलिए अब आते हैं cancellation of registration of OCI card holder, ठीक है जी। अब कैंसिलेशन कैसे होती है? सेंट्रल गवर्नमेंट कैंसिल कर सकती है ये registration of OCI card holder if it is satisfy कि जो रजिस्ट्रेशन जो थी वो means of fraud, false representation या कंसीलमेंट ऑफ मटेरियल फैक्ट हुआ था, कि मतलब ये उन्होंने धोखाधड़ी से किया था, ये गलत इन्फॉर्मेशन दी थी या कोई बात छुपाई थी। अगला है कि OCI card holder जो है उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन की तरफ कोई डिसअफेक्शन शो करी है या डिसलॉयल्टी शो करी है। अगला पॉइंट उसके बाद क्या है कि overseas citizen of India card holder ने during any war India may be engaged unlawfully traded and communicated with enemy, जो कि हमने एक ऊपर एक और पॉइंट किया हुआ था। अगला पॉइंट है कि उन्होंने पाँच साल की रजिस्ट्रेशन के बाद, ठीक है जी, वो इम्प्रिजनमेंट होगी उनकी, ठीक है जी, for less than two years, ठीक है जी, मतलब कि पाँच साल की रजिस्ट्रेशन के बीच में ही उनको दो साल की सज़ा हो गई है, जेल चले गए हैं, तब उनका कार्ड स्टेटस चला जाएगा। और अगर ऐसा लगता है कि सॉवरेनिटी और इंटीग्रिटी के ऊपर जो हमारा क्वेश्चन बन रहा है या सिक्योरिटी के ऊपर क्वेश्चन बन रहा है या फ्रेंडली रिलेशन ऑफ इंडिया की तरफ क्वेश्चन बन रहा है ओसीआई कार्ड होल्डर का, तो सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो उसकी रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर देती है, ठीक है दोस्तों। और फिर अगला आता है कि marriage of an overseas citizen of India, ठीक है जी, अगर उनकी जो मैरिज है वो डिज़ोल्व कर दी कॉम्पिटेंट कोर्ट ऑफ लॉ ने, ठीक है जी, कि उनकी जो मैरिज है वो कॉम्पिटेंट लॉ ने कर दी हुई है ख़त्म, या फिर has not been dissolved but the substance of such marriage has been solemnised marriage with any other person, मतलब कि उन्होंने किसी और से शादी कर ली हुई है, तो फिर आपका कार्ड का स्टेटस जो है ओसीआई कार्ड का स्टेटस वो ख़त्म हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो इसी के साथ आज का हमारा जो लेक्चर है CITIZENSHIP ख़त्म हो गया है, ठीक है जी। अब आपके साथ आप बोलेंगे कि सर इसमें सीएए और एनआरसी वगैरह क्यों नहीं है। देखिए दोस्तों, ये आपके करंट इवेंट्स इवेंट्स के टॉपिक्स हैं जो कि हम आपको आपको Sleepy Classes के मेन चैनल पे, Sleepy Classes के मेन चैनल पे आपको मिल जाएगा सीएए और एनआरसी। वो दोनों टॉपिक्स काफ़ी बड़े हैं जिसको आपको एक ढंग से पढ़ना बहुत ज़रूरी है। ये आपके बेसिक्स ऑफ POLITY हैं, ठीक है जी। तो हमने ये आज CITIZENSHIP का लेक्चर ख़त्म कर दिया है। Bye bye, take care.